प्यारे दोस्तों अल्टिमेट ग्यान में आपका हार्दिक स्वागत है जै मातादी दोस्तों हम आपको ले चलेंगे साधना से समाधी के और पिछले एक एपिसोड में हमने साधना से समाधी के और भाग नंबर एक में साधना के विशे में बताया था कि साधना कैसे करें और उससे समाधी की और कैसे पहुँचेंगे दोस्तों साधना के बारे में आप जान गए होंगे लेकिन जब तक आपको समाधी के बारे में पता नहीं चलेगा कि समाधी होती क्या है तो आप वहाँ पर पहुँचेंगे कैसे जब किसी भी व्यक्ति को अपनी मंजिल के बारे में ग्यात नहीं होता तो वह कभी भी अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच सकता तो दोस्तो हम आपको बताएंगे कि समाधी क्या होती है एक वाकिया है एक व्यक्ती दोड़ता हुआ चला जा रहा था कि एक गाड़ी से उसका एक्सिडेंट हो गया फिर क्या था दोस्तो एक्सिडेंट होने के बाद भी वह व्यक्ती दोड़ता हुआ ही जा रहा था लेकिन कुछ दूर दोड़ते रहने के पस्चात उसको पता चला कि तेरा तो पीछे गाड़ी से एक्सिडेंट हो गया पर तू दोड़ के से रहा है बस वहीं पर वो रुकता है और वापिस उसी घटना स्थान पर आता है जहां उसका एक्सिडेंट हो था दोस्तो वहें अपने आपको वहां पर मृत्य पड़ा हुआ देखकर बड़ा ही आश्ची चकित हो जाता है दोस्तो वास्तव में दोड़ते हुए व्यक्ति की आत्मा निकल जाती है जो की दोड़ती रहती है और बाद में पता चलता है कि वहें व्यक्ति मर चुका है यह आत्मा देख भी लेती है उसको तो दोस्तों यह स्थिती तो है मरने के उपरांत की लेकिन दोस्तों यही स्थिती यदि जीवित अवस्था में होने लगे तो उसे समाधी कहते हैं कि आत्मा बिना शरीर के धान के हुए कोई भी कार्यत नहीं कर सकती है तो दोस्तों आत्मा शरीर को धान करती है केवल आनंद को प्रापत करने के लिए उर्धुगति को प्रापत करने के लिए बस लेकिन इस देह में फसकार वहैं ऐसे माया जाल में फस जाती है कि ना तो वह इस देह से निकल पाती है और ना अपने आपको ही जान पाती है दोस्तों इसी माया-जाल में वह पूरे जीवन भर भटकती रहती है और एधर्मी हो जाती है पतित हो जाती है गलत काम करने लग जाती है बस दोस्तों उसका पतन होता चला जाता है समाधी की अवस्था अब इसी अवस्था को कहते हैं कि जिसमें यह आत्मा अपनी देह को उसी तरीके से देख ले जिस प्रकार म्रत व्यक्ति की आत्मा ने म्रत व्यक्ति के शरीर को देख लिया था बस यह जीवित अवस्था में अपने शरीर को उसी प्रकार देखने लगेगी और जान जाएगी कि मैं आत्मा हूं और शरीर अलग है बस दोस्तो उसी दिन से यह परमात्मा की ओर अग्रसर होना शुरू कर देती है अपने आपको जान जाती है फिर माया मोह के जाल में नहीं फस्ती और यही स्थिती समाधी की स्थिती कहलाती है तो दोस्तो आपके पास साधन भी है साधना का और आपके पास लक्ष भी है जिसमें आपको समाधी की ओर जाना है तो साधन भी है और लक्ष भी है तब अब आप अपने लक्ष पर भली भाती पहुँच सकते हैं दोस्तों, अब हम आपको आगे बताएंगे कि किस प्रकार से अब साधना से आप समाधी की ओर जाएंगे और किस प्रकार से समाधी प्राप्त करेंगे इसके लिए आप हमारा अगला एपिसोड साधना से समाधी की ओर भाग नमबर तीन देखना ना भूलें तो दोस्तों कैसा लगता है आपको अपना यह प्रोग्राम यदि आपको पसंद आता है तो आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें तो फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद